अब आपके पास क्वेश्चन नंबर फोर का बी पार्ट है। बी पार्ट में आपको रिकरेंस रिलेशन बताया हुआ था a n equals to four a n minus two plus this plus this, ये आपको क्वेश्चन में बताया हुआ था। इसमें भी आपने वही काम करना है, आपने इसकी degree निकालनी है, आपने इसकी करेक्टरिस्टिक इक्वेशन निकालनी है। फिर degree के लिए वही फॉर्मूला लगाओगे, highest subscript minus lowest subscript. अब सबसे कम वाली टर्म इसके अंदर एन माइनस सेवन है जो सबसे छोटी है, तो हाईएस्ट में से लोएस्ट को माइनस कर दोगे तो एट the end आपकी degree आ जाएगी सेवन। अब इसकी भी करेक्टरिस्टिक इक्वेशन निकालनी है, वही सेम स्टेप होंगे। स्टेप नंबर वन में आप बता दोगे कि degree क्या है, degree इसकी ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके हो, बता दोगे सेवन है। स्टेप नंबर टू में क्या करना होता है, जहाँ हाईएस्ट वैल्यू होती है सारी की सारी टर्म्स को वहाँ लेके चले जाना होता है और दूसरी वाली साइड को इक्वल टू जीरो रख देना है। तो देखें सब प्लस के साथ ही सब वहाँ जाके माइनस के साथ आ जाएंगे और इक्वल टू हो जाएगा जीरो के। स्टेप नंबर वन भी हो गया, degree कैलकुलेट कर ली। स्टेप नंबर टू में सारी टर्म्स एक साइड पे लेके जाके इक्वल टू जीरो रख दिया। स्टेप नंबर थ्री में अब इन टर्म्स को आर के साथ रिप्लेस करना होता है। रिप्लेसमेंट के लिए पहले भी समझाया था, आपने सबसे बड़ी टर्म लिख देनी है और सबसे छोटी टर्म तक ले जाना है, तरतीब से लेके जाना है। सबसे बड़ी टर्म ए एन थी, फिर ए एन लिखा, फिर a n minus one, a n minus two, a n minus three up to so on आप ए एन माइनस सेवन तक लेके गए जहाँ तक वैल्यू कैलकुलेट करनी थी। इसी तरह आर आर के साथ सबको रिप्लेस करना था, सब में आर लिख लिया, सबसे ऊपर उसकी degree की पावर आती है तो इसकी degree सेवन थी इसलिए आर की पावर सेवन आया। जैसे जैसे एक एक वैल्यू कम होती गई आर की एक एक पावर कम करते जाएंगे, आर की पावर सिक्स, आर की पावर फाइव, फोर, थ्री, टू और आर, और एट the end जब आर की पावर जीरो होगी वो इक्वल टू हो जाएगा वन के। तो इन वैल्यूज़ की जगह पे जहाँ जहाँ जो जो वैल्यू आ रही थी उसकी जगह पे आपने वो वो टर्म पुट कर दी। जैसे ए एन आपके पास आर की पावर सेवन के इक्वल था, ये आ गया, ए एन टू की जगह आर की पावर फाइव आ गया। इस तरह आप पुटिंग कर दोगे तो ये आपकी सी ई होगी, यानी करेक्टरिस्टिक इक्वेशन होगी, उसको इन शॉर्ट फॉर्म में सी ई से डिनोट करते हैं। अब नेक्स्ट आपके पास है जनरल सोल्यूशन को लिखने का मेथड। जनरल सोल्यूशन को लिखने का मेथड मैं बच्चों आप लोगों को बुक से बताती हूँ, इसमें एक तरतीब होती है, उस तरतीब के अकॉर्डिंग लिखना होता है आपने, ठीक है। देखिए अगर आपने किसी चीज़ को जनरल सोल्यूशन की फॉर्म में लिखना है तो आपको उसको इस फॉर्म में लिखना पड़ता है। ये आपके बुक के पेज पे होगी, पेज नंबर वन ज़ीरो एट है मेरे पास, आपके पास में भी सीक्वेंस चेंज हो जाए। यानी कि आपने क्या करना होता है, किसी भी चीज़ का अगर जनरल सोल्यूशन लिखना है आपने R one, R two, R three सबकी वैल्यूज़ निकालनी है। उसके बाद पहली वाली वैल्यू को के वन से मल्टीप्लाई कर देना है और उसकी पावर एन ले लेनी है। सेकंड वाली वैल्यू को एक नए कांस्टेंट के टू से मल्टीप्लाई करके उसकी पावर एन ले लेनी है। यानी जो जो आर की वैल्यूज़ निकलेंगी रूट्स, उन रूट्स को एक एक K one, K two, K three से मल्टीप्लाई करते जाना है और उनकी पावर एन ली जानी है। ये सिर्फ उस केस में करना है जब आपकी रूट्स जो हैं वो रिपीट ना हों। लेकिन अगर आपकी जो R one, R two, R three हैं ये रूट्स रिपीट होंगी तो आपने क्या करना है, रिपीटेड रूट्स के लिए आप ये करते हो, जितने टाइम वो रूट रिपीट हो रही होती है उतने टाइम अगली से अगली टर्म को एन से मल्टीप्लाई करते जाते हो। इससे रिलेटेड क्वेश्चन आएगा तो मैं आपको साथ ही बताती हूँ कैसे करना है।